तीन भुवन में सा वीतराग विज्ञान शिव स्वरूप शिवकार नमहु त्रयोग संहारिकै नमहु त्रयोग संहारिकै नमहु त्रियोग संहारिके।
जय जिनेंद्र। chhahdhala की पाठशाला कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। 12 भावनाओं की चर्चा चल रही है। अब तक हमने बोधि दुर्लभ भावना का स्वरूप समझा। आज हम समझेंगे धर्म भावना का स्वरूप। मंगलाचरण से अपनी चर्चा को प्रारंभ करते हैं। ओम नमः सिद्धेभ्य, ओम नमः सिद्धेभ्य, ओम नमः सिद्धेभ्य। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आर्याणं, नमो वज्झायाणं, नमो लोये सव्वसाहुणं। तीन भुवन में सार, वीतराग विज्ञानता, शिव स्वरूप शिवकार, नमो त्रियोग समारिके। जय बोलो महावीर भगवान की जय। अब तक हमने बोधि दुर्लभ भावना के माध्यम से बोधि की दुर्लभता को समझा, अर्थात रत्नत्रय धर्म सम्यक ज्ञान कितना दुर्लभ है, इस बात को हमने बोधि दुर्लभ भावना के माध्यम से समझा। बोधि दुर्लभ भावना उस बोधि को अर्थात धर्म को प्राप्त करने की सशक्त प्रेरणा देती है और हमें कहती है कि हे जीवो, यदि इस संसार में कुछ दुर्लभ है तो वह वास्तव में धर्म की प्राप्ति ही है। अब ऐसे इस धर्म की प्राप्ति को अत्यंत दुर्लभ बताकर अब धर्म भावना में उस धर्म का स्वरूप बताया जा रहा है। बोधि दुर्लभ भावना में धर्म को दुर्लभ बताया एवं उसको प्राप्त करने की प्रेरणा दी गई, और अब यहाँ पर धर्म भावना में क्या है उस धर्म का स्वरूप जिसे कि हमें धारण करना है और जो कि अत्यंत दुर्लभ है, उसका स्वरूप यहाँ बताया जा रहा है। ये क्रम बोधि दुर्लभ भावना के बाद में जो धर्म भावना का है, यह अत्यंत वैज्ञानिक क्रम है। एक बार जब जीव को कोई चीज़ दुर्लभ लगे तो वह उसको प्राप्त करने की भावना भाता है। ठीक उसी प्रकार बोधि दुर्लभ भावना में धर्म की दुर्लभता बताई, सम्यक ज्ञान की दुर्लभता बताई। जब जीव कहता है कि मुझे इस धर्म को धारण करना है, तो क्या है वह धर्म का स्वरूप, उसे धर्म भावना के माध्यम से स्पष्ट किया जाता है। आइए देखते हैं दौलत राम जी के शब्दों में क्या है धर्म भावना का स्वरूप।
जो भाव मोह ते न्यारे, व्रत ज्ञान द्रगादिक सारे, सो धर्म जबे जिय धारे, तब ही सुख अचल निहारे।
भावार्थ, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, तप आदि जितने भाव हैं वे सब मोह भाव से भिन्न हैं, क्योंकि ये भाव धर्म रूप हैं। इस धर्म को जब यह जीव धारण करता है तभी वह शाश्वत सुख को प्राप्त करता है। ऐसा चिंतन करना धर्म भावना है।
जो भाव मोह ते न्यारे, अर्थात आत्मा के जो भाव मोह राग द्वेष से न्यारे हैं, भिन्न हैं, अर्थात मोह राग द्वेष रूपी विभाव भाव से भिन्न जो आत्मा का स्वभाव भाव है, वास्तव में असली धर्म वह है। आत्मा की वीतराग परिणति, आत्मा की मोह राग द्वेष भाव से भिन्न निर्दोष निर्मल परिणति का नाम ही धर्म है। और इस धर्म में व्रत ज्ञान द्रगादिक सारे, अर्थात व्रत, महाव्रत, अणुव्रत, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, यह सब इसके अंतर्गत गर्भित होता है। धर्म तो वास्तव में आत्मा की वीतराग परिणति का नाम है। जब आत्मा स्वयं वीतराग परिणमित होता है तब व्रत को, सम्यक दर्शन को, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र, इन सब भावों को धर्म कहा जाता है। और ऐसे इस धर्म को जो जीव धारण करता है, सो धर्म जबे जी धारे, ऐसे इस धर्म को जब जीव धारण करता है तब ही सुख अचल न्यारे, तभी वास्तव में वह अचल अर्थात मोक्ष सुख को देखता है, मोक्ष सुख को प्राप्त करता है। दौलत राम जी ने यहाँ भावों की मुख्यता से धर्म का स्वरूप कहा है। उन्होंने कहा है जब आत्मा मोह राग द्वेष भाव से जुदा होगा, अर्थात जो आत्मा मोह राग द्वेष भाव नहीं करेगा, वीतराग भाव रूप से परिणमित होगा, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चारित्र रूप से परिणमित होगा, तभी वह धर्मात्मा कहलाएगा। रत्नत्रय परिणति का नाम ही धर्म है। मोह राग द्वेष भाव का आत्मा में उत्पन्न नहीं होना और वीतराग परिणति का होना ही धर्म है। समंतभद्र स्वामी ने रत्नकरण श्रावकाचार में मंगलाचरण करने के बाद में धर्म का स्वरूप कहने की प्रतिज्ञा की है।
रत्नकरण श्रावकाचार के अंदर दूसरे दोहे के अंदर समंतभद्र स्वामी एक कारिका के माध्यम से धर्म का स्वरूप स्पष्ट करते हैं। क्या है वो कारिका, आइए देखते हैं उनके शब्दों में। देशयामि समीचीनम धर्मम कर्म निवरणम संसार दुखत सत्वान यो धर्त्युत्तमे सुखे। देशयामि अर्थात मैं कहता हूँ, समीचीन धर्मम अर्थात समीचीन धर्म को मैं सच्चे धर्म का स्वरूप निरूपित करता हूँ। कैसा है वो सच्चा धर्म? कर्म निवारणम अर्थात जो कर्म का निवारण करता है, कर्म रूपी शत्रुओं का नाश करता है। मैं ऐसे धर्म का स्वरूप कहूँगा जो कर्म रूपी शत्रुओं का नाश करने वाला है। और कैसा है वो धर्म? यो संसार दुखत सत्वान अर्थात संसार रूपी दुखों से, चार गति के दुखों से, पंच परावर्तन रूपी दुखों से जो जीवों को निकाल कर यो धरत्युत्तमे सुखे, जो उत्तम सुख रूपी स्थान में अर्थात मोक्ष के अनुपम अचल सुख के अंदर धरता है, अर्थात जो जीवों को दुख से निकालकर उत्तम मोक्ष रूपी सुख में धरता है, उसे हम धर्म कहते हैं। वास्तव में धर्म तो सुख का नाम है, सुख की प्राप्ति का नाम धर्म है। धर्म का स्वरूप ही यही है कि जो आत्मा को दुखों से छुटाकर जो सुख की प्राप्ति कराए। यदि हम धर्म करें और हमें सुख की प्राप्ति ना हो तो समझ लेना चाहिए कि अभी हमने धर्म को धारण नहीं किया है, क्योंकि धर्म का तो फल ही सुख है। यदि हम धर्म करके भी यदि दुखी रहेंगे तो ऐसे धर्म को धारण करने से क्या फायदा। धर्म तो हम दुख को दूर करने के लिए और सुखी होने के लिए करते हैं, इसलिए धर्म सुखी होने के लिए किया जाता है। धर्म जीवों को सुखी बनाता है। धर्म वास्तव में कष्ट का नाम नहीं है, किसी क्लेश का नाम, किसी दुख का नाम ये धर्म नहीं है। धर्म तो जब जीव धारण करता है तब उसके अंतरंग में एक अनुपम सुख की प्राप्ति होती है, और इतना ही नहीं कि वो वर्तमान में सुख होता है, अपितु आगामी अनंत काल तक के लिए मोक्ष सुख को प्राप्त करता है। तो रत्नकरण श्रावकाचार में समंतभद्र स्वामी धर्म की परिभाषा यही कहते हैं कि धर्म उसी का नाम है जो जीवों को संसार रूपी दुखों से निकालकर और मोक्ष रूपी उत्तम स्थान में धरता है। धरे वो धर्म है, कहाँ धरे? मोक्ष रूपी उत्तम स्थान में। ऐसे धर्म का स्वरूप में निरूपित करता हूँ। वहीं समंतभद्र स्वामी ने धर्म को चार प्रकार से और परिभाषित किया है। क्या है वो धर्म के चार स्वरूप, इसको हम एक अल्प विराम के बाद पुनः समझेंगे।
जय जिनेंद्र। chhahdhala की पाठशाला कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का पुनः स्वागत है। धर्म के स्वरूप की चर्चा हम कर रहे थे। समंतभद्र स्वामी के शब्दों में हमने धर्म का स्वरूप कहा था कि धर्म उसका नाम है जो जीवों को संसार के दुखों से छुड़ाता है और सुख की प्राप्ति कराता है। हम अनेक बार अनेक धार्मिक अनुष्ठान करते हैं, पूजन पाठ करते हैं, swadhyay करते हैं, और कई बार हम पूजन करने के बाद बोलते हैं भैया आज की puja तो पूरी हो गई, आज की puja तो पत गई। 10 लक्षण धर्म बनाते हैं तो 10 लक्षण धर्म में हम कई बार दिन गिनते हैं और कहते हैं कि भैया 5 दिन गुजर गए, 5 दिन और हमें puja करनी है। कोई swadhyay होता है तो आधा एक घंटा हो जाता है जब कहते हैं हम आज का swadhyay निपट गया, आज की puja निपट गई। तो ये हमें धर्म निपटाने के लिए नहीं है, वास्तव में धर्म तो आनंद के लिए होता है। जितने धर्म के अनुष्ठान हैं वो सब जीव को सुखी बनाने के लिए है। यदि उसमें जीव को कष्ट का अनुभव होता है तो वास्तव में उसने अभी धर्म का स्वरूप नहीं समझा है। इसलिए रत्नकरण श्रावकाचार में और यहाँ दौलत राम जी ने भी chhahdhala के अंतर्गत यही कहा है कि सो धर्म जबे जी धारे, अर्थात जब जब भी ये जीव धर्म को धारण करता है तब ही सुख अचल निहारे, तब ये जीव नियम से अनंत सुख रूपी मोक्ष स्थान को प्राप्त करता है और न केवल भविष्य में सुख को प्राप्त करता है अपितु वर्तमान में भी सुखी होता है। धर्म का स्वरूप 4 प्रकार से जिनवाणी में आता है। रत्नकरण श्रावकाचार में धर्म के स्वरूप का जहाँ वर्णन किया है वहाँ उसकी टीका में 4 प्रकार से धर्म को परिभाषित किया है। सर्वप्रथम है रत्नत्रय, वह है धर्म। रत्नत्रय अर्थात सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चारित्र को धर्म कहा जाता है। तत्वार्थ सूत्र का प्रथम सूत्र है सम्यक दर्शन ज्ञान चैत्राणी मोक्ष मार्ग, अर्थात सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र की एकता मोक्ष का मार्ग है और मोक्ष परम सुखरूप अवस्था है। परम सुखरूप अवस्था का जो मार्ग है उसी का नाम है धर्म, क्योंकि वह हमें सुख की प्राप्ति कराता है। तो इस प्रकार से रत्नत्रय को धर्म कहा है। जगह जगह जिनवाणी में रत्नत्रय को धर्म कहा है। दूसरे धर्म का स्वरूप है 10 लक्षण, अर्थात जो धर्म के 10 लक्षण हैं उन्हें भी 10 धर्मों के नाम से कहा जाता है। उत्तम क्षमा, उत्तम मार्दव, उत्तम आर्जव, उत्तम शौच, उत्तम सत्य, उत्तम संयम, उत्तम तप, उत्तम त्याग, उत्तम आकिंचन्य और उत्तम ब्रह्मचर्य। इन 10 धर्म के लक्षणों को भी हम 10 धर्म के नाम से कहते हैं। हम बोलते भी हैं कि अब हमारे धर्म के दिन आ गए। अभी अभी हमने पर्युषण पर्व मनाया, 10 लक्षण धर्म बनाए, तो हम यही कहते हैं कि अब हमारे धर्म के दिन हो चुके हैं, धर्म के दिन आए। तो वो 10 लक्षणों को 10 धर्म के नाम से भी कहा जाता है। और वास्तव में देखा जाए तो धर्म का ही स्वरूप है क्रोध का अभाव, मान का अभाव, माया लोभ का अभाव, उत्तम क्षमा, मार्दव, आर्जव, शौच, ये कषायों के अभाव का नाम है।
ऐसा कौन जीव होगा जो कषाय के अभाव को नहीं चाहेगा? समस्त संसार के जीव कषाय के अभाव को चाहते हैं, इसलिए यह धर्म प्राणी मात्र के लिए है। और उत्तम सत्य, कौन जीव सत्य को नहीं चाहेगा? सत्य, संयम, तप, त्याग, आकिंचन एवं ब्रह्मचर्य, इन 10 धर्म के लक्षणों को 10 धर्म के नाम से कहा जाता है। इस प्रकार से हमने धर्म की दो परिभाषा बताई, एक है रत्नत्रय, दूसरा है 10 धर्म। तीसरा है अहिंसा परमो धर्म। हम महावीर जयंती के दिन नारा भी लगाते हैं और महावीर जयंती के दिन हम इस नारे की तख्ती लगाकर सारे संसार को धर्म के स्वरूप का निरूपण करते हैं कि क्या है धर्म का स्वरूप। यह बच्चे बच्चे को याद है कि अहिंसा है वह परम धर्म है। इस प्रकार से अहिंसा धर्म की तीसरी परिभाषा है। और अहिंसा मतलब दया। दया में केवल पर की दया ही धर्म नहीं है, अपितु सबसे पहले स्व की दया वह धर्म है। स्व पर दया, उसको हम दूसरे शब्दों में कहते हैं धर्म। जैसा कि हमने पहले बताया था, अपने आत्म कल्याण की चिंता वो सबसे उत्कृष्ट चिंता है और पर के कल्याण की चिंता मध्यम चिंता है। उसी प्रकार स्व की दया वो सर्वोत्कृष्ट धर्म है और जिसके स्व की दया पलती है वही जीव पर की दया को पालने में समर्थ होता है और ऐसी स्व पर दया का नाम भी धर्म कहा गया है। इस प्रकार धर्म की हमने तीन परिभाषाएं समझी, रत्नत्रय, 10 लक्षण और स्व पर दया। चौथी धर्म की परिभाषा है वत्थु सहाओ धम्मो, अर्थात जो वस्तु का स्वभाव है वही धर्म है। जो जिस वस्तु का स्वभाव है वही उसका धर्म है। जैसे आत्मा का स्वभाव ज्ञान और दर्शन, आत्मा का स्वभाव है जानना देखना, तो जानना देखना आत्मा का धर्म है। पुद्गल का धर्म है स्पर्श, रस, गंध, वर्ण। धर्म द्रव्य का स्वभाव है गति हेतुत्व, धर्म द्रव्य का स्वभाव है स्थिति हेतुत्व, आकाश द्रव्य का स्वभाव है अवगाहन हेतुत्व, काल द्रव्य का स्वभाव है वर्तना हेतुत्व। तो जो जो जिस जिस द्रव्य का जो स्वभाव है, जो जिस वस्तु का स्वभाव है वही उसका धर्म है। यदि वस्तु अपने स्वभाव में रहती है तो वह धर्मात्मा कहलाती है और वस्तु अपने स्वभाव को छोड़कर विभाव रूप परिणमन करती है तो वह धर्मात्मा कहलाती है। आत्मा अपने स्वभाव में रहे अर्थात ज्ञाता दृष्टा रहे तो वह धर्मात्मा है और अपने ज्ञाता दृष्टा स्वभाव को छोड़कर, जानने देखने के स्वभाव को छोड़कर यदि वह मोह राग द्वेष भाव रूप परिणमता है तो वह धर्मात्मा कहलाता है। आत्मा को धर्मात्मा होने के लिए कुछ नहीं करना है, आत्मा को मात्र मोह राग द्वेष रूपी विभाव भाव का त्याग करना है। जो जीव मोह राग द्वेष रूपी विभाव भाव का त्याग करता है वह आत्मा उसी समय धर्म रूप परिणमित हो जाता है। इस प्रकार से हमने धर्म की चार परिभाषाएं यहाँ पर देखी। रत्नत्रय, धर्म के 10 लक्षण अर्थात उत्तम क्षमा, मार्दव, आर्जव, सत्य, सोच, संयम, तपत्या, किंचन, ब्रह्मचर्य, एवं स्वपर की दया एवं अंतिम है वस्तु का स्वभाव। ये चारों धर्म की परिभाषा है। वास्तव में चारों एक दूसरे में गर्भित है। रत्नत्रय में स्वपर की दया, धर्म के 10 लक्षण और वस्तु का स्वभाव समाहित है। इसी प्रकार वस्तु के स्वभाव में भी तीनों परिभाषाएं समाहित है। इस प्रकार हम देखते हैं कि हम किसी भी अपेक्षा से निरूपित करें, धर्म की चारों परिभाषाएं धर्म के स्वरूप को बताने में समर्थ है। वास्तव में धर्म किसी से मोल नहीं मिलता है कि हम किसी को दान देवें, सम्मान देवें और उससे हम धर्म खरीद लाएं। उसी प्रकार धर्म किसी की सेवा उपासना करने से भी नहीं मिलता है। धर्म न कोई मंदिर में रखा है, न धर्म किसी तीर्थ क्षेत्र में रखा है, न धर्म कहीं पर्वत पे रखा है, न कहीं धर्म किसी कार्य में रखा है। वास्तव में धर्म तो आत्मा की वीतराग परिणति का नाम है। जब ये आत्मा धर्म रूप परिणमता है तब उसके लिए ये सब निमित्त कहे जाते हैं। लेकिन यदि आत्मा धर्म रूप नहीं परिणमता तो उसके लिए ये सब निमित्त भी नहीं कहे जाते हैं। इसलिए धर्म ऐसी वस्तु नहीं है कि जो हम बस कोई कार्य करें और हम कहें कि अब हमारा धर्म हो गया, हम पूजन करें और हमारा धर्म हो गया, हम swadhyay करें और हमारा धर्म हो गया। नहीं, जब यह आत्मा स्वयं धर्म रूप परिणमित होगा, अर्थात जब आत्मा के भाव में धर्म आएगा तभी वह धर्मात्मा कहलाएगा। जब जब यह आत्मा वीतराग भाव रूप परिणमता है तब तब यह धर्मात्मा कहलाता है। वास्तव में मंदिर, तीर्थ क्षेत्र, swadhyay, पूजन प्रतिष्ठा और जितने भी धर्म के अनुष्ठान हैं वो सब आत्मा को वीतरागी बनाने के लिए है। यदि आत्मा वीतराग रूप परिणमता है तो वे सब धर्म के साधन कहे जाते हैं, और यदि आत्मा वीतराग रूप परिणमित नहीं होता तो यह सब करने के बाद भी वह धर्मात्मा नहीं होता। इसलिए कहा है कि धर्म किसी क्षेत्र के अंदर प्राप्त करने का नाम नहीं है। धर्म कोई मंदिर में नहीं रखा है, धर्म कोई तीर्थ क्षेत्र पे नहीं रखा है, धर्म कोई क्रिया में नहीं रखा है। धर्म तो आत्मा की विशुद्ध परिणति का नाम है। जब जब आत्मा विशुद्ध भाव रूप परिणमित होगा तभी तभी उसे धर्म की प्राप्ति होगी। और कैसा है धर्म का स्वरूप, इसको हम एक अल्प विराम के बाद पुनः समझें। जय जिनेंद्र। chhahdhala की पाठशाला कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का पुनः स्वागत है। धर्म भावना की चर्चा में हमने समझा कि धर्म कोई क्रिया विशेष से अर्थात कोई स्थान विशेष पर जाने से प्राप्त नहीं होता है, अपितु जब आत्मा स्वयं धर्म रूप परिणमित होता है तभी वह आत्मा धर्मात्मा कहलाता है। और यह धर्म ऐसी वस्तु है कि इसको धारण करने से जीव तत्काल सुखी होता है। संसार में ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो इस जीव को धर्म के धारण करने से प्राप्त न हो।
यदि हम भूधर दास जी की 12 भावनाओं का स्वरूप देखें तो उसमें कहा है, जाचे सुर तरु देय सुख चिंतत चिंतारेन, धर्म सकल सुख भोग। जाचे सुर तरु देय सुख चिंतत चिंतारेन, बिन जाचे बिन चिंतवे धर्म सकल सुख then. जाचे सुर तरु देय सुख, अर्थात कल्पवृक्ष याचना करने पर वस्तुओं को देता है। 10 प्रकार के कल्पवृक्ष होते हैं, लेकिन उन कल्पवृक्षों से जीव को मांगना पड़ता है और मांगना सबसे निंद कर्म माना गया है। एक पंक्ति है कि रहीमन वे नर मर गए जो नर मांगत जाहि। रहीम दास जी कवि की एक पंक्ति है कि रहीम दास जी कवि कहता है कि जो व्यक्ति मांगने जाते हैं वो वास्तव में मरे हुए के समान है, क्योंकि मांगना अपने स्वाभिमान को खोना है। अत्यंत दीनता जब उत्पन्न होती है तभी ये जीव मांगता है। तो कल्पवृक्षों के पास भी हमें जाकर मांगना पड़ता है, तब वे कल्पवृक्ष हमें कुछ देते हैं। जाचे सुरतरु देह सुख, अर्थात इंद्रियों के सुख वो भी कल्पवृक्ष मांगने पर देते हैं। और चिंतत चिंता रेन, अर्थात चिंतामणि रत्न वो जो मन में चिंतन करो उस वस्तु को देता है, लेकिन उसके लिए भी हमें मन में चिंता करनी पड़ती है। लोक में कहा जाता है कि एक चिंतामणि रत्न होता है जिसके पास में जो व्यक्ति मन में चिंतन करे वो चीज़ उसे प्राप्त हो जाती है, लेकिन उसके लिए भी मन में चिंतन करना अनिवार्य है। बिना चिंतन किए चिंतामणि रत्न भी सांसारिक सुखों को नहीं देता है। लेकिन धर्म ऐसी वस्तु है, धर्म ऐसा उत्तम पदार्थ है कि बिन जाचे बिन चिंते, बिना याचना किए और बिना चिंतन किए धर्म सकल सुख then, धर्म समस्त सुखों को देता है और वास्तव में असली सुख को देता है। कल्पवृक्ष हमें 5 इंद्रिय के तुच्छ भोगों को दे सकते हैं, जिनके भोगने के भाव से जीव की गति परंपरा से बिगड़ती है। उसी प्रकार चिंतामणि रत्न से 5 इंद्रिय के विषय भोग मिलेंगे, जिनके भोगने का भाव पाप भाव है। लेकिन धर्म ऐसी वस्तु है कि जिसका सेवन करने से इस जीव को संसार के समस्त सुख प्राप्त होते हैं। वो धर्म का सेवन जो जीव करता है उसे किसी के सामने मांगना नहीं पड़ता, उसे मन में चिंतन नहीं करना पड़ता। कल्पवृक्ष से मांगना पड़ सकता है, चिंतामणि रत्न के सामने चिंतन करना पड़ सकता है, लेकिन धर्म के पास में जाने पर, धर्म को धारण करने पर न जीव को मांगना पड़ता है, न जीव को किसी प्रकार का चिंतन करना पड़ता है। समस्त सुख उसको स्वयमेव प्राप्त हो जाते हैं, बिना मांगे, बिना मन में इच्छा किए उसको स्वयमेव संसार के ही नहीं अपितु पारमार्थिक असली सुख की प्राप्ति उस धर्म को धारण करने से हो जाती है।
संसार के जितने भी उत्कृष्ट पद है, 63 शलाका के जितने पद है, चक्रवर्ती, तीर्थंकर, ये समस्त पद धर्म के प्रभाव से मिलते हैं। समंतभद्र स्वामी ने रत्नकर्ण शावकाचार में कहा है, स्वापि देवोपि देव स्वात् जायते धर्म किल्विषात कापि नाम भवेदन्या संपद धर्म शरीर नाम। स्वापि देवोपि देव स्वात्, अर्थात कुत्ता भी देव हो जाता है किसके प्रभाव से? धर्म के प्रभाव से। धर्म को जो जीव धारण करता है वो चाहे चांडाल की पर्याय में भी हो, लेकिन तो भी वह बड़े से बड़े पदों को कालांतर में प्राप्त कर लेता है। और जिसके जीवन में धर्म नहीं होता वह भले ही देव भी हो, लेकिन वह देव मरकर एकेंद्री में जन्म प्राप्त कर लेता है। राजा हो, लेकिन वह राजा क्षण भर में पाप के प्रभाव से, अधर्म करने से कीड़ा बन जाता है। और कीड़ा ही नहीं, अपितु अपने ही शौचालय में, अपने ही शौचालय के अंदर जहाँ वो मलमूत्र करता था, उसी मलमूत्र के अंदर वो मल का विष्ठा, विष्ठा का कीड़ा बन जाता है। अधर्म के प्रभाव से इस जीव को नरक निगोद की गति प्राप्त होती है और धर्म के प्रभाव से स्वर्ग और परंपरा से उसे मोक्ष सुख की प्राप्ति होती है। लेकिन ये धर्म इस जीव की अंतरंग वीतराग परिणति का नाम है। धर्म कोई क्रिया विशेष का नाम नहीं है। धर्म किसी व्रत, जप, तप, शील, यहाँ तक कि समस्त पूजन अनुष्ठान करने से भी प्राप्त नहीं होता। वह जीव स्वयं अंतरंग में जब भाव लगाकर वीतराग भाव रूप परिणमित होता है, मोह राग द्वेष भाव का अभाव करता है, रत्नत्रय रूप परिणमित होता है, 10 धर्म रूप परिणमित होता है, स्व और पर की दया रूप परिणमित होता है, तभी वह आत्मा धर्मात्मा कहलाता है, तभी वह जीवन में धर्म को अंगीकार करता है। वास्तव में यह जीव धर्म के बिना पशु के समान है। मनुष्य में और पशु में इतना ही अंतर है कि पशु अपने बच्चों को किसी प्रकार का कोई संस्कार नहीं देते, लेकिन मनुष्य अपने बच्चों को धर्म का संस्कार देता है। धर्म के बिना मनुष्य और तिर्यंच एक समान है। कहा भी है कि धर्म के बिना मनुष्य पशु के समान है। आज हमको अपने पिताजी से अथवा हमारे पिताजी के भी पिताजी से, हमारे पूर्वजों से हमें धर्म के संस्कार मिले हैं, जिससे कि हम अपने हित हित का, हे उपादेय का, देवशास्त्र गुरु का विचार करने में समर्थ हुए हैं। यदि ये धर्म नहीं होता तो हमारी स्थिति भी पशुओं के समान होती। जिस प्रकार पशु आहार, भय, मैथुन, परिग्रह इन चार संज्ञाओं में निरंतर जुड़े रहते हैं, पांच इंद्रिय के विषय भोग और परिग्रह और भयभीत रहते हैं, उसी प्रकार यह मनुष्य भी बिना धर्म के चार संज्ञाओं में, पांच इंद्रिय के विषय भोगों में, मैथुन में, परिग्रह जोड़ने में ही निरंतर लगा रहता। वास्तव में इस जीव को यदि इस मनुष्य पर्याय में सर्वोत्कृष्ट कोई चीज़ की प्राप्ति हुई है तो वो सच्चे धर्म की प्राप्ति हुई है। जिन धर्म की प्राप्ति जिसे हुई है, वास्तव में उसको तीन लोक के अंदर सबसे बड़ी निधि की प्राप्ति हो गई है। इस संसार में जिसे जैन धर्म मिला और जिनवाणी सुनने को मिली, वास्तव में उसको तीन लोक की संपत्ति ही प्राप्त हो गई। तो इस प्रकार से अंत में यहाँ पर दौलत राम जी धर्म भावना के माध्यम से हम आप सबको धर्म धारण करने की प्रेरणा देते हैं और कहते हैं कि हे जीवो, तुम अपने जीवन में इस धर्म को अंगीकार करो जो धर्म समस्त सुखों को देने वाला है। और वह धर्म है मोह राग द्वेष भाव से जुदा आत्मा की वीतराग परिणति। ऐसी इस वीतराग परिणति को, ऐसे इन मोह राग द्वेष भाव का अभाव हम अपने जीवन में अति अल्पकाल में करें, इसी भावना के साथ आज की बात हम समाप्त करते हैं। कल हम चर्चा करेंगे अंतिम दोहे की। तब तक के लिए आप सभी देखिए chhahdhala जिनवाणी चैनल। जय जिनेन्द्र।
पाठशाला सार। धर्म समस्त दुखों का अभाव कर उत्तम सुख की प्राप्ति कराता है। धर्म धारण किए बिना मनुष्य पशु के समान है। मोह आदि भावों विभावों से रहित आत्मा की वीतराग परिणति धर्म है। धर्म ही जीव का सच्चा साथी है। धर्म को हमेशा धारण करना चाहिए।